हलो स्टूडेंट्स ये जो ओनलाइन सॉफ्ट्वे इंजिनेरिंग क्लासेज का प्सेलेवस देख रहे हो वैप इंस्टिट्यूट डॉट कॉम पे इसके फॉस्ट सेमेस्टर्स में जितने भी लेंग्वेजेज है उनसे हमने कई सारे प्रोजेक्स को डेवलप किया उनमें से जो टॉप क्वालिटी के प्रोजेक्स है मैं उनको प्रेजेंट कर रहा हूँ जरा ध्यान से देखिए HTML5 में हमने एक ब्राउजर क्रियेट किया जिसमें डाउनलोड मैनेजर की फंक्सनालिटी है यह ब्राउजर हमने desktop application के रूप में क्रियेट किया है यह देखिए यह ब्राउजर का इंटरफेस है यहाँ पे आप URL को टाइप करके जब एंटरप्रेस करोगे तो ध्यान से देखिए जैसे ही server से response आएगा, automatic loader चला जाएगा, अब इसमें हमने डाउनलोड मैनेजर की फंक्सनालिटी दी है जैसे मैं एक song आपको डाउनलोड करके दिखाता हूँ, ध्यान से देखिए मैं जैसे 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 ओपरेट करूँगा, automatic original browser की तरह यहाँ हमने URL को detect किया है, और यहाँ पर हमने present किया है, जैसे मैंने डाउनलोड पर क्लिक कर दिया, आप ध्यान से देखो, यह हमने custom create किया है आप यहाँ से पाउज कर सकते हो, फिर resume कर सकते हो, ध्यान से देखिए, जितने MB का है, फाइल जो download हो रहा है, वो दिखाई दे रहा है, और कितना download हो गया, वो भी दिखाई दे रहा है मैं फिर से resume कर देता हूँ, देखिए download complete हो गया, अब अगर आप इस पर क्लिक करोगे, तो download होकर file जहां जाएगा, automatic वो location ओपिन हो जाएगा तो ये पूरी functionality हमने, बिल्कुल custom अपने सब्दों में create किया है, pure java script और html5 के सब्दों में, आप इजली यहां से back कर सकते हो, forward कर सकते हो, और जो backward या forward link create होगा, automatic आपके URL वाले input field में update हो जाएगा कोर्स इतना powerful है कि इसमें हम Google के APIs, YouTube API, Facebook API और Twitter API इसलिए पढ़ाते हैं, ताकि आप Google की service को access करके application बना शको, जैसे आप Google Drive को access करने के application बना शको, Maps को access करने के application बना शको, अगर आपको Facebook से related data को access करना है, तो इसके लिए हम Facebook API आपको पढ़ाते हैं, और सबसे important चीज हम लोग यह जो chapter content करते हैं, जैसे आपने देखा होगा YouTube में यह गाना.com में, जब आप शौंग को डाउनलोड करते हैं, जैसे आपने देखा होगा YouTube में यह गाना.com में, जब आप शौंग को डाउनलोड करते हो, तो डाउनलोड हो कर, वो application में ही जाता है, इसके वज़ाशे आप songs वगाड़ा share नहीं कर पाते हो. अब जैसे देखे, इस application में यह song का list है, डाउनलोड हो गया, मैंने यहाँ क्लिक किया, डाउनलोड हो गया, अब अगर मैं यहाँ क्लिक करूंगा, तो यह देखे, यह automatic mp3 player में play होगा, अगर यहाँ क्लिक करूंगा, तो automatic video player में play होगा, लेकिन जब भी भी downloaded file को play करना होगा, पहले आपको application open करना होगा, तब वो play होगा, यूट्यूब में भी ऐसा होता है, अगर आप offline file डाउनलोड कर लोगे, तो दुबारा आपको YouTube application open करनी होगी, ताकि आप downloaded file को चला सको, हमने यहाँ पे same algorithm इस्तमाल किया है, और आपको बताया है कि YouTube या कोई भी mobile application, जब data को download करती है, तो वो application में ही secure drop से, उन्हें कैसे छु आप कैसे शिखोगे, simply आपको webinstitute.com पे जाना है, यह salivus देख लेना है, अगर आपको salivus beneficial लगे, तो आपको fee देख लेना है, देख लेजिए fee कितना easy है, simply आपको 1000 पर मन्त पे करना है, admission लेने के लिए क्या करना है, यह देखिए, सब कुछ website पर defined है, हमारे affiliation के बारे में जाना है, तो यह देखिए, affiliation पे क्लिक कीजिएगा, affiliation से related details आपको मिल जाएंगी, so service complete transparent है, कोई भी problem आती है, आप office hour में call करोगे, तो definitely solution होगा, ok, और information चाहते हैं, कोई query है आपकी, यहाँ पे सारी information राइट करके हमें send कर दीजिए, हमारे यहाँ से कोई counselor आपको खुद contact करेंगे और आपकी सारी query दूर कर देंगे, वैप institute के वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद